हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने Gourav Miglani. इस वीडियो में जो टॉपिक अब हम स्टडी करने जा रहे हैं that is types of conflict. ये Conflict की पांच टाइप्स हमको स्टडी करने को मिलती हैं Conflict के इस टॉपिक के अंडर में। तो ये टॉपिक बताने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि Conflict रियलिटी में है क्या। Conflict सिंपल सी बात है कि जब दो लोगों की ओपिनियंस के बीच में डिफरेंस होता है, अब एक पर्सन कुछ और बोलता है, दूसरा पर्सन कुछ और बोलता है, तो दोनों की सोच में, दोनों की थिंकिंग में, दोनों की ओपिनियंस के अंदर डिफरेंस है और इस डिफरेंस की वजह से एक Conflict स्टार्ट हो जाता है। Conflict दो लोगों के बीच में भी हो सकता है, दो ग्रुप्स के बीच में भी हो सकता है। Conflict पॉजिटिव भी हो सकता है, Conflict नेगेटिव भी हो सकता है। पर Conflict की सबसे खास बात यही है कि अगर ये Conflict, अगर ये संघर्ष दो लोगों के बीच में है तो ये दोनों लोगों को फील भी होना चाहिए। यस, ये दोनों लोगों को फील भी होना चाहिए। तो कहते हैं कि जब जहां जहां दो या दो से ज्यादा लोग मिलकर काम करेंगे तो वहां पर लोगों की ओपिनियंस में डिफरेंस का पाया जाता, लोगों की थिंकिंग में डिफरेंस का पाया जाना नॉर्मल सी बात है। अब जब डिफरेंस होगा तो डेफिनेटली वहां पर Conflict भी होगा। तो ये Conflict हर प्रकार की ऑर्गेनाइजेशन के अंदर पाया ही जाता है, चाहे आप एक स्कूल की बात करें, चाहे आप ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, चाहे आप कॉलेज की बात करें या किसी कंपनी की बात करें। अब हम बात करें चाहे हमारे घर की, घर के अंदर भी बहुत सारे लोग रहते हैं, लोगों की थिंकिंग के अंदर डिफरेंस मिलता है। फादर और सन दोनों की थिंकिंग में डिफरेंस मिलता है, मदर और डॉटर उनको लोगों की थिंकिंग में भी डिफरेंस मिलता है। तो जहां जहां लोगों की थिंकिंग और जहां जहां लोगों की ओपिनियंस में डिफरेंस है, डेफिनेटली वहां पर Conflict होगा ही। तो अब हम बात कर लेते हैं कि इस टॉपिक का क्या मीनिंग है एक ऑर्गेनाइजेशन के बेस पर। Conflict के कौन-कौन से टाइप्स हैं। टाइप्स के अंदर पहला आता है intra personal conflict. Intra personal conflict का क्या मतलब है कि जब एक इंसान के अंदर, एक अकेले इंसान की बात कर रहा हूं अभी मैं, जब एक इंसान के खुद के अंदर संघर्ष चल रहा है, किसी भी बात को लेकर हो सकता है, तो that is intra personal conflict. अब जहां दो लोगों के बीच में Conflict चल रहा है, जहां दो लोगों की थिंकिंग आपस में मैच नहीं हो रही, काम करना चाहते हैं, एक ही जगह जाना चाहते हैं, एक आता है मैं रेलगाड़ी से जाऊंगा, दूसरा कहता है मैं कार से जाऊंगा, जाना दोनों एक साथ चाहते हैं, पर फिर भी दोनों की थिंकिंग मैच नहीं हो रही। यस, जब दो लोगों की थिंकिंग, जब दो लोगों की ओपिनियन मैच नहीं होती तो वहां पर क्या होता है, इंटरपर्सनल Conflict. अब हम बात करते हैं नेक्स्ट intragroup conflict. अब यहां पर हम एक ही ग्रुप की बात कर रहे हैं, एक ही ग्रुप के अंदर काफी सारे मेंबर्स काम करते हैं। अब उन सभी मेंबर्स की थिंकिंग के अंदर डिफरेंस है, उन सभी मेंबर्स की ओपिनियंस में डिफरेंस है, तो एक ही ग्रुप के अलग-अलग जितने भी मेंबर्स हैं उन लोगों की ओपिनियंस में जो डिफरेंस है, जब वो Conflict बन जाता है तो उसको हम बोलते हैं intragroup conflict. यहां पर अब आ गया नेक्स्ट टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक क्या है, intergroup conflict. अब मान लीजिए प्रोडक्शन डिपार्टमेंट और परचेज डिपार्टमेंट दोनों की थिंकिंग में डिफरेंस है, तो वो क्या हो गया, intergroup conflict. मतलब दो ग्रुप्स की ओपिनियन में डिफरेंस होना Conflict जनरेट कर देता है।
Next, organisational conflict. Organisational conflict को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहला है intra organisational conflict. Intra organisational conflict के अंदर क्या आएगा? जब एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अंदर लोगों के बीच में, एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अंदर ग्रुप्स के बीच में Conflict चलता रहता है, तो that is intra organisational conflict. अब बात आती है कि ये इंटर organisational conflict क्या है? जब एक ऑर्गेनाइजेशन की दूसरे ऑर्गेनाइजेशन की ओपिनियंस मैच नहीं होती तो एक ऑर्गेनाइजेशन का दूसरे ऑर्गेनाइजेशन के साथ स्ट्रगल स्टार्ट हो जाता है, that is inter organisational conflict. तो अगर आप इस Complete Video को देखना चाहते हैं तो इस Complete Video का लिंक मैंने आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है। प्लस मैंने दो इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल कराई है। MCOB के नेम से बहुत इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट है, जरूर क्लिक कीजिएगा। और सेकंड है Commerce Power Capsules के नेम से, आप इस प्लेलिस्ट को भी जरूर चेक कीजिएगा। तो मिलता हूं मैं आपको अब नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा आपको कौन से पार्टिकुलर टॉपिक के ऊपर और वीडियो चाहिए। तो यहां तक का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।